राइसन सुल्तान गंज से हमारे समबाददातर शहरस शर्मा की रिपोर्ट शौट सर्किट में लगी आग लाखों का नुकसान सुल्तान गंज ग्राम अवरिया में किर्शक स्याम सरां बोहरे के परतिक मकान में आज प्राता करीब पांच बजे सोकर उठे उनके पुत्र सत्यम बोहरे ने देखा कि घर में आग लगी हुई है और धुआ फैला हुआ है जिससे उसकी तथकाल सूचना परीजनों को दी गई इस वीच गाउं में हला मच गया और ग्राम बासियों ने एकत्रित होकर आग पर काबू पा लिया आग में एक गाय के बचड़े की जलने से मौत हो गई जबकि दो पसुगंभी रूप से घायल हो गई मकान सहित लाखों रूपे की सामगरी का नुकसान होना बताया गया है सूत्रों के अनुसार ग्राम अबरिया ने बासी स्याम सरण बोहरे के घर में सौट सर्किट से लगी आग अंदर रखी सिर्चाई की 5 हास्पावर की 4 मोटरें 3 हास्पावर की 2 मोटरें 3 इंची 100 फिट पाइप पंप बिजली तार हास्पावर डीजल इंजन 400 फुट सटक केबल लाखों रूपे का सामान लकडी घर का छप पर साहित कबेलू एवं खाने में रखा 10 कुंटल गेहों और एक गाई की बचिया की आग लगने से जल कर मौत हो गई जबकि एक गाई गंभी रूप से घायल है एक भैस अग जली गंभी रूप से घायल है आग इतनी भीसर थी कि तेजी से फैलने से उसने मकान को अपने चपेट में ले लिया आने फानन में गाउं के लोग एकत्रित हो गए उन्होंने जगदी शर्मा कोशल के शोर शर्मा एबम स्याम चर्ण बोहरे को तीन ट्यूवेल की मोटर तथा बिधायक द्वारा दिये गए टैंकर पर आग में पानी डाल कर काबू पाया गया इस वीच सूचना मिले पार डाइल हंडेट चालक साविर सिकंदर भी मोखके पर पहुँच गए जिनों ततकाल बेगम गण ये बम सिल्वानी की फायर विकेट को फोन करके बोलाया दोनों फायर विकेट ने पूरी तरह से आग पर काबू पाया रहदगण से हमारे संबध्धाता शर्मान कुरैसी की रिपोर्ट नेमबर की बेटियों को इंसाप दो आज सागर जिले के रहदगण में युबा कांग्रेस रहदगण की नेत्रित में नेमबर जगन हत्या कांड के बूर्ध में केंडल मार्च निकाला रहादगर बस स्टेंट पर इस्थित डाक्टर अंबेटकर की प्रतिमा के समझ केंडल लगा का मुरत लोगों को पीडित परिबार को स्रधान जली दी कारेकरम प्रभारी योबा कांग्रेस नेता बसीम खान ने पूरे हत्या कांड की CBI जाच की मांग की है आदबासी हो गएं तीन बच्चीयों का बलतकार कर निर्बस्त अवस्ता में मार कर जमीन में धफन कर दिया गया था जिन मैंसे दो नाबालिक भी थी मा और 14 साल की भाई की भी हत्या की गई भाजापा के कुछ नेता एबम अधिकारी मिलकर आरोपियों को बचाने में लगे हुए थे इसलिए दो महीने से कोई कार्रवाई नहीं हुई और जाचक में गुम्राय किया गया है ऐसे अधिकारियों को भी सस्पेंड करने की मांग रखी गई इस मौके पास सभी बरिष्ट नेता पददकारी एबम कार्यकरता मौजूद रहे सागर से राहतगर से हमारे संबाद दाता शलमान कुरैसी की रिपोर्ट बिदीशा से हमारे संबाद दाता राम बाबु की रिपोर्ट बसोदा थाना के ग्राम सेमरी से परिवार गरस्ती का सामान लेकर पहुंचे कलेक्टेड पांच जून को पुलिस परिवार की मुखिया गुलाप सिंग की हुई थी हत्या आरोपी परिवार प्यूलित परिवार को दे रहे थे धमकी डर के चलते पुलिस की सुनवाई न होने के कारण कलेक्टेड पहुंचे आज दोफेर एक परिवार जिसमें महीला पुरुस बच्चे भी सामिल है अपने साथ गरस्ती का सामान खाना बनाने ओडने बिछाने आटा दाल सबजी लेकर कलेक्टेड पहुंच गए जहां उन्होंने अपनी गरस्ती का सामान जबाया और पीडित परिवार ने बताया कि बैगंज बासोदा थाना छेतर के ग्राम शेमरी के निबासी है परिवार के मुखिय हीरबाई ने बताया कि 5 जून के उनके पती गुलाप सिंग की तेज सिंग और उनके अन्न साथियों ने गंबीर रूप से मार पीट कर हत्या कर दी गई थी बही मिर्तक के बेटे हरियोम लोधी ने बताया कि उनके पिता के साथ इस से पहले भी तेज सींग और उनके साथियों द्वारा मार पीट की गई थी पुलिस अगर उस बक्त सुन लेती और गंभीरता दिखाती तो साइद उनके पिता की हत्या नहीं होती उन्होंने यह भी बताया कि तेज सींग पर पहले भी 302 का मामला दर्ज है छोटे मोटे कई अपराद हैं अभी बरतमान में फरार चल रहा है उन्होंने गंज बासोदा कोदबाली पुलिस पर भी गंभीर आरोप लगाये हैं हरियोम ने कहा है जब उन्हें घर में रहने नहीं दिया जा रहा है जान को खत्रा बना हुआ है ऐसे में अपनी जान बचाने के लिए कलेक्टेड आकर सुरक्षित रह सकते हैं बिदिशा से हमारे संबाद दाता राम बाबू की रिपोर्ट